आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजयाद हो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की हो आर्टिष्ट वेलफेर एसोसियेशन के बैनर तले कानपूर एंकर्स एलेविन और कानपूर डीजे इलेविन का मैच हुआ जिसमें डीजे इलेविन ने टास जीत कर फिल्डिंग का फैसला किया पहले बल्लेवाजी करते हुए निर्दारित बीस उवर में एंकर इलेविन ने 270 रन बनाए जिसमें पहले बल्लेवाजी करते हुए ओपनिंग में उतरें एंकर सिवं सुकला ने 62 रन बनाए सांदर 92 रनों की नवाद पारी के लिए जिसमें और दो बिकेट लिए जिसके लिए उन्हें मैंनाबदा में चुना गया एंकर्स 11 के कप्तान अनुराग स्रिवास्तो अन्हा ने सांदर रन नीत के तहिर डीजे 11 की पूरी टीम को सो रन के अंदर आल आउट कर दिया जिसमें डीजे 11 की कप्तान अब सेग तिवारी ने सबसे ज़्यादा 40 रन बनाए एंकर्स की ओर से 2 विकेट अमनागर, 2 विकेट रानु सुकला, 2 विकेट टीम के कप्तान, अनुराग अन्हा दो विकेट अमे सर्मावा, 1 विकेट सिवम सुकला, 1 विकेट आसिस रिवास्तों ने लिया बिजेता टीमों को आर्टिस्ट वेलफियर एसोसियेशन के अदच संजर सक्सेना महामंतरी दिनेशी धर्मेश यादव निहा गौरो निगम रत्मा गुपता गौरो निगम मौहमत फराज जस्वीर जुनेजा आध ने प्रुसकार बितृत करके कराकारों का मनुवल बढ़ाय कानपूर से एंडियन प्रामनुज के लिए आमिठाकूर की रिपोर्ट पहला मैच है आज है एंकर स्वाट टीजे का अज है कब से यह हमनों ने भी शुरू किया है यह पहला मैच है इसके पहले दो नहीं हुआ लेकिन यह भी पहला मैच है और इसमें कमसंद छे से साथ आठ टीम हैं हमारी यह अब है यह अब है कुछ गए दे दे के हम लोग कराएंगे तो एक डेड़ महीं चलेगा है मैच फाइनल विजयता के लिए हम लोगने ट्रॉफी रखी है कुछ कैश प्राइज भी है तो हम हमारी एस्टेशन को देगी तो नहीं एज लिमिट कुछ नहीं है इसमें जितन की जितने आटिस्ट है कानपुर में इस तरह पहली बार हो रहा है आज तक ऐसा नहीं हुआ है तो यह हम लोग शुरू करी है और हमारी एस्टेशन इस तरह के कारकरम करती रहती है और यह प्लेयर्स के लिए हम लोग नहीं यह गेम्स का हमने पहला किया है और शोज वगरा आज बीग लोग कराते रहते हैं करीबों के लिए अभी लॉग डॉडाउन में भाट सारे इवेंट करें लोग को अभी शुरू करें हमनों इस तरह के कारकरम आगे भी करने रहे हैं झाल झाल